नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk Tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम एक मॉक टेस्ट को यहाँ पे Solve करने वाले हैं। ये मॉक टेस्ट हमारा मॉक टेस्ट नंबर 16 है और आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस मॉक टेस्ट के अंदर जो मैंने क्वेश्चंस को लिए हैं तो 100 क्वेश्चन हैं, 20 क्वेश्चन आपके हिंदी के हैं और ये हिंदी के 20 के 20 प्रश्न आपके उत्तराखंड में पूछे गए हैं। जीके के मैंने 40 क्वेश्चन लिए हैं, 40 के 40 क्वेश्चन आपके उत्तराखंड में पूछे गए हैं और जो मैंने उत्तराखंड के 40 क्वेश्चन लिए हैं उन 40 में से 22 से 24 प्रश्न आपके उत्तराखंड में पूछे गए हैं। तो इस वीडियो से, इस मॉक टेस्ट से आपके दो फायदे यहाँ पर होने वाले हैं। पहला फायदा, आपको यहाँ पे प्रैक्टिस सेट आपको मिलेगा, आपकी प्रैक्टिस आप यहाँ पे कर सकते हो कि आपके 100 में से कितने मार्क्स यहाँ पे आ रहे हैं। और दूसरा फायदा, क्योंकि ये सभी के सभी प्रश्न प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं और इनसे जुड़े हुए एक्स्ट्रा फैक्टों के भी हम यहाँ पे देखेंगे तो आपका रिवीजन भी साथ में चलता रहेगा और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी आपके लगते रहेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है आज का, कारक चिन्हों को क्या कहते हैं? तो जो आपके कारक चिन्ह होते हैं इनको परसर्ग कहा जाता है और इनकी संख्या 8 होती है। ये दोनों प्रश्न पेपर में पूछे गए हैं। दूसरा प्रश्न है, व्याकरण की दृष्टि से शब्दों को उनके रूप या प्रयोग के आधार पर कितने वर्गों में बांटा जाता है? तो व्याकरण की दृष्टि से हम शब्दों को उनके रूप प्रयोग के आधार पर दो भागों में बांट सकते हैं, दो वर्गों में बांट सकते हैं। या तो वो शब्द आपके विकारी कहलाएंगे या तो अविकारी कहलाएंगे। ठीक है, अविकारी, विकारी, ये हमने शब्दों का वर्गीकरण किया उनके रूप के आधार पर। अगर आपको पूछा जाएगा स्रोत के आधार पर कितने भागों में बांट सकते हैं शब्दों को, तो स्रोत के आधार पे 5 भागों में बांट सकते हैं। ठीक है, इसी के अंदर आपके आते हैं तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। इसके अलावा अगर आपको पूछेगा रचना के आधार पे, रचना या बनावट के आधार पे, तब आपको 3 करना है, तब हम इनको 3 वर्गों में बांट सकते हैं, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़। और अगर आपको पूछेगा इनके अर्थ के आधार पे, शब्दों को उनके अर्थ के आधार पे हम 4 भागों में बांट सकते हैं। ठीक है, एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, समानार्थी शब्द और जो आपके विलोम शब्द होते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से महाप्राण व्यंजन कौन सा है? तो इनमें से जो आपका महाप्राण व्यंजन है ये है आपका ऑप्शन ए, छ जो है आपका महाप्राण व्यंजन है। अभी हमने कुछ दिन पहले ही वर्णमाला का पूरा रिवीजन किया था, वहां पे हमने बात करी कि महाप्राण व्यंजन हर वर्ग का जो आपका दूसरा और चौथा वर्ण होता है ये महाप्राण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृगांक का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? देखिए, जब मैं इनको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर से मैं इनको बना रहा था तो वहां पे बहुत सारे पर्यायवाची ऐसे थे जो बहुत बार रिपीट हुए हैं, उन्हीं में से एक है आपका चंद्रमा। ठीक है, मृगांक किसका पर्यायवाची है? चंद्रमा का है। चंद्रमा के पर्यायवाची कई बार पूछे गए हैं। इसके अलावा अमृत का पूछा जाता है कई बार, कमल का पूछा जाता है, अग्नि का पूछा जाता है। तो ये कुछ पर्यायवाची हैं जो आपको इनके सभी के सभी पर्यायवाची पढ़कर जाने हैं। ठीक है, क्वेश्चन पे आते हैं, मृगांक किसका पर्यायवाची है? चंद्रमा का है। इसके अलावा राकापति, ये भी आपके चंद्रमा का पर्यायवाची होता है। इसके अलावा एक और पर्यायवाची होता है चंद्रमा का विधु। इसके अलावा मयंक, सुधांशु, शशि और हिमकर, एक और है हिमकर, ये भी आपके चंद्रमा का पर्यायवाची शब्द होता है। ठीक है, तो ये सभी आपको याद रखने हैं। इंदु भी चंद्रमा का ही पर्यायवाची शब्द होता है और कलाधर भी। ठीक है, तो इनको सभी को आपको याद करना है जो बहुत बार रिपीट होते हैं। अगला प्रश्न है, हम बड़ों का आदर करते हैं, इस वाक्य का प्रकार क्या है? तो ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। हम बड़ों का आदर करते हैं, तो ये आपका निश्चयार्थक वाक्य है और इसको हम विधानवाचक वाक्य भी कहते हैं। विधानवाचक वाक्य वे वाक्य होते हैं जहां पे किसी भी कार्य की जानकारी या सूचना हमें दी जाती है या मिलती है। ठीक है, इसको हम अभी पढ़ेंगे पूरा डिटेल में वाक्य के प्रकार। ठीक है, तो ये निश्चयार्थक है, यह आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है, कृषक संस्कृति का महाकाव्य किसे कहा जाता है? तो कृषक संस्कृति का महाकाव्य गोदान को कहा जाता है और इसके रचयिता कौन है? तो प्रेमचंद इसके रचयिता हैं। नेक्स्ट है, जौनसारी बोली निम्न में से किस वर्ग में आती है? जो जौनसारी बोली है ये आपके पश्चिमी पहाड़ी वर्ग में आती है और ये क्वेश्चन भी पिछले एग्जाम के अंदर पूछा गया था। अर्थ के आधार पर वाक्य भेद क्या होगा? तो देखिए, हम जो वाक्य के भेद होते हैं उनको दो प्रकार से बांटते हैं। वाक्य को दो प्रकार से बांटा जाता है। वाक्य के या तो अर्थ के आधार पर आपको उसका वर्गीकरण करना होता है, ठीक है, अर्थ के आधार पर, या फिर उसकी रचना के आधार पर, ठीक है, वाक्य के भेद। तो अर्थ के आधार पर आपको पूछ रहा है कौन सा है। अर्थ के आधार पर वाक्य जो होते हैं वो आठ प्रकार के होते हैं, रचना के आधार पर तीन प्रकार के होते हैं। तो जो आपके ये तीन हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, ये आपके रचना के आधार पर होते हैं, जबकि विस्मय आदि बोधक आपके अर्थ के आधार पर वाक्य का भेद है। इसके अलावा आठ भेद होते हैं टोटल। कौन-कौन से होते हैं अन्य आठ, तो देख लीजिए। एक होता है विस्मय आदि बोधक, इसके अलावा विधान बोधक, ठीक है, विधानवाचक या विधान बोधक जो हमने ऊपर अभी पढ़ा, जिसको निश्चयवाचक भी कहा जाता है। इसके अलावा निषेधवाचक होता है एक, एक होता है आज्ञावाचक, इच्छावाचक, प्रश्नवाचक, संदेहवाचक और, और विस्मयादिक हमने देख लिया, और एक और होता है संकेतवाचक। ठीक है, तो ये आठ प्रकार होते हैं। तो अगर आपको पूछा जाए अर्थ के आधार पे वाक्य के कितने भेद होते हैं, आप बताएंगे आठ। रचना के आधार पे वाक्य के कितने भेद होते हैं, तीन। ठीक है, तो यही यहाँ पे पूछ रहा था। अगला प्रश्न है, अवनी शब्द का विलोम क्या होता है? तो अवनी शब्द का विलोम होता है ऑप्शन सी, इसका सही आंसर है अंबर। देखिए, अवनी शब्द का जो अर्थ होता है ये होता है धरती या पृथ्वी, और पृथ्वी का जो विलोम होता है वो होता है आकाश, और आकाश का पर्यायवाची है अंबर। ठीक है, नेक्स्ट है, अब चला जाए यह वाक्य कैसा है? तो अब चला जाए ये वाक्य जो है आपका, इसमें क्या आपकी दिखाई जा रही है, इसमें आपकी भावनाएं जो आपकी क्रिया है वो आपको बताई जा रही हैं। सही आंसर है यहाँ पे भाववाच्य। ठीक है, आप इसको एलिमिनेट करके भी कर सकते हैं, जहां पे जैसे ऑप्शन ए है कर्मवाच्य, तो जहां पे कर्म की प्रधानता होती है कि खत लिखा गया, खाना खाया गया, पुस्तक पढ़ी गई, वहां पे ये मैटर नहीं करता कि वो काम किसने किया, काम हुआ है वो इंपॉर्टेंट है, तो वहां पे कर्म की प्रधानता है, वहां पे कर्मवाच्य होगा। जहां पे कर्ता इंपॉर्टेंट होता है, राम ने खाया, राम ने ये किया, राम ने वो किया, जहां पे कर्ता इंपॉर्टेंट होता है वहां पे कृतवाच्य होता है। ठीक है, और जहां पे आपके भाव इंपॉर्टेंट होते हैं, जहां पे आप कोई क्रिया के बारे में बता रहे होते हैं कि अब राम से पढ़ा नहीं जाता, अब उससे चला नहीं जाता, तो वो सब आपके भाववाच्य में आते हैं। नेक्स्ट है, कई पदों के योग से बने वाक्यांश को जो एक ही पद का काम करता है क्या कहलाता है? तो ऐसे वाक्यांश को हम पदबंध कहते हैं। पदबंध आप जानते हैं कई सारे पदों से मिलकर बना होता है। ठीक है, पद होता क्या है? तो पद देखिए बेसिकली शब्द होता है। जब हम किसी शब्द को फ्रीली यानी कि स्वतंत्र रूप से प्रयोग करते हैं तो वो शब्द कहलाता है। जब हम उसी शब्द को किसी वाक्य में प्रयोग करें तो वो पद कहलाता है। ठीक है, यानी कि वाक्य में प्रयोग हुए शब्दों को ही पद कहलाता है और इन्हीं पदों के योग से बना हुआ जो वाक्यांश होता है उसे पदबंध कहते हैं। अगला है, सुवर्ण को सुवर्ण को ढूंढत फिरत कवि व्यभिचारी और चोर में कौन सा अलंकार है? तो ये आपको कई बार पूछा गया है, इस प्रकार के क्वेश्चन आपके बनते रहते हैं। इसके अंदर आपने बताना है कौन सा अलंकार है। तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा श्लेष अलंकार। देखिए श्लेष श्लेष अलंकार की जो परिभाषा होती है वो ये है कि इसके अंदर श्लेष अलंकार उन वहाँ पे होता है जहाँ पे कोई शब्द एक बार आया हो लेकिन उसके अर्थ जो होते हैं अलग-अलग प्रसंग में अलग-अलग होते हैं। तो यहाँ पे सुवर्ण जो शब्द है वो केवल एक बार आया है, लेकिन इसके जो अर्थ हैं कवि के लिए अलग है, व्यभिचारी के लिए अलग है और चोर के लिए अलग है। कवि के लिए इसका अर्थ है कि जो कवि है वो सुंदर शब्दों की तलाश में है। ठीक है, व्यभिचारी जो है वो सुंदर रूप रंग की तलाश में है, जबकि चोर स्वर्ण की तलाश में है। ठीक है, तो इसका अर्थ तीनों के लिए अलग-अलग है और ये परिभाषा सेटिस्फाई करती है श्लेष अलंकार की। अगला प्रश्न है, आदिकाल को सिद्ध सामंत काल किसने कहा था? तो ये क्वेश्चन भी आपके पेपर में पूछा गया है और ये पेपर आपका जो ये मॉक टेस्ट है इसीलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ पे केवल हमको सिद्ध सामंत काल पूछा गया, लेकिन हम सारी चीज़ों को यहाँ पे रिकॉल करेंगे ताकि आपका रिवीजन भी हो सके और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी आपका सॉल्व हो सके। देखिए आदिकाल को सिद्ध सामंत काल ये कहा था ऑप्शन बी राहुल सांकृत्यायन ने। ठीक है, तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन बी। अब कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो आपके इसी क्वेश्चन से मिलते जुलते हैं। कौन-कौन से हैं देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपको ये पूछा जाता है कि विभिन्न कालों को, जैसे आदिकाल, भक्ति काल, इन कालों के नामकरण का श्रेय किसको जाता है? नामकरण करने का श्रेय सबसे पहला तो ये जाता है जॉर्ज ग्रियर्सन को। ठीक है, तो विभिन्न कालों के जो ये नामकरण हुए हैं इसका श्रेय जो जाता है वो ग्रियर्सन को जाता है।
गियर्सन ने आदिकाल को चारण काल कहा था। ये भी आपको ध्यान रखना है कि आदिकाल को चारण काल किसने कहा? जॉर्ज गियर्सन ने। अगर मैं महावीर प्रसाद द्विवेदी की बात करूं तो महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को बीज वपन काल कहा था। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसके अलावा अगर मैं जो रामचंद्र शुक्ल थे उनकी बात करूं तो शुक्ल जी ने आदिकाल को वीर गाथा काल कहा था। ठीक है, वीर गाथा काल किसने कहा? शुक्ल जी ने। इसके अलावा आदिकाल को आदिकाल ये किसने कहा? तो ये कहा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। ठीक है, यह ध्यान रखना है। इसके अलावा एक और हैं राम कुमार वर्मा। राम कुमार वर्मा ने आदिकाल को क्या कहा? तो इन्होंने आदिकाल को संधिकाल कहा था। ये सभी फैक्ट आपको याद रखने हैं, क्योंकि अगर एक बार सिद्ध सामंत काल पूछ लिया गया तो अगली बार आपको इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है। अगर मैं आदिकाल की अवधि की बात करूं तो साढ़े छह सौ से लेकर तेरह सौ पचास तक जो ईस्वी है वहां पे आपका आदिकाल माना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो ये वाला जो आपका शब्द है ये खुद आपके दो बार एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका है, तो आपको ध्यान रखना है। इनमें से आपका जो ऑप्शन ए है अभिषेक, ये आपका शुद्ध वाक्य है, शुद्ध शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस ध्वनि के उच्चारण में नासिका से अधिक और मुख से कम सांस बाहर निकलती है? सही आंसर होगा आपका ऑप्शन डी, अनुनासिक में। देखिए अनुनासिक में आपकी जो ध्वनि है, ध्वनि उच्चारण के समय जो आपकी सांस निकलती है, ठीक है, तो उसमें आपकी नासिका से भी निकलती है और थोड़ी बहुत सांस आपके मुख से भी निकलती है। जबकि अगर मैं अनुस्वार की बात करूं तो यहाँ पे जो जब आप किसी चीज़ का उच्चारण करते हैं तो जो हवा है वो केवल आपके मुख से निकलती है। ठीक है, यहाँ पे केवल मुख है, यहाँ पे आपकी नाक से भी निकलती है। अगला प्रश्न है, अंडे का शहजादा मुहावरे का अर्थ क्या है? तो अंडे का शहजादा मुहावरे का अर्थ होता है अनुभवहीन व्यक्ति। नेक्स्ट है आपका, संविधान के अनुच्छेद 351 में किस विषय का वर्णन है? देखिए जो संविधान का आर्टिकल 351 है, इसके अंदर आपका जो हिंदी के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं, यहाँ से बहुत बार क्वेश्चन बनता है आर्टिकल 351 को लेकर। तो यहाँ पे आपके हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं। अब हिंदी भाषा को लेकर जो महत्वपूर्ण जगह है संविधान में, उनको देख लेते हैं। देखिए हिंदी हमारी राजभाषा है और ये किस भाग में है, कौन से आर्टिकल में है, तो देखिए जो संविधान का भाग 17 है वो राजभाषा से संबंधित है। आर्टिकल की बात करूं तो 343 से लेकर 351 तक ये आर्टिकल आपके राजभाषा से संबंधित हैं। ठीक है, अब इनका भी डिटेल में पूछ लिया जाता है कभी कभार कि 343 में क्या है, 344 में क्या है, तो शॉर्ट में मैं आपको उसका रिवाइज करा देता हूं। देखिए 343 आर्टिकल कहता है कि हमारी एक राजभाषा है जो कि हिंदी है, हमारी लिपि होगी देवनागरी, ये 343 में कहा गया है।
राजभाषा के संबंध में जो आयोग का गठन किया जाता है तो वो आयोग आर्टिकल 344 के तहत बनाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा जो राज्य अपनी अपनी राजभाषाएं चुन सकते हैं, जैसे उत्तराखंड ने अपनी दूसरी राजभाषा किसको चुना है, संस्कृत को, तो ये आता है आपके आर्टिकल 345 में। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की जो भाषा है वो कौन से आर्टिकल में है, तो 348 में वो आती हैं, ठीक है। इनको आपको ध्यान रखना है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो हमने यहाँ पे देखे। अगला है, निम्नलिखित में से महादेवी वर्मा द्वारा लिखित रेखाचित्र कौन सा है? तो महादेवी वर्मा की रचनाएं कई बार पूछी गई हैं और यहाँ पे रेखाचित्र उनका पूछा जा रहा है। सही आंसर है ऑप्शन सी, अतीत के चलचित्र। शिरीष के फूल किसकी रचना है? तो शिरीष के फूल ये रचना है हजारी प्रसाद द्विवेदी की, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। और हिंदी का अंतिम प्रश्न है, हिंदी को राजभाषा बनाने का प्रस्ताव संविधान सभा में किसने रखा था? तो देखिए, संविधान सभा के अंदर हिंदी को राजभाषा बनाने का जो प्रस्ताव रखा गया था वो गोपाल स्वामी अयंगर के द्वारा रखा गया था। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अब चलेंगे उत्तराखंड और जीके की तरफ। और आपको अगर वीडियो पसंद आ रहा हो, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही वीडियो के कमेंट में आपको अपना Score ज़रूर करना है कि आपके यहाँ पे कितने मार्क्स बने हैं। चलिए, पहला प्रश्न है आपका उत्तराखंड से, तराई भाबर में पटवारी और कानूनगो की नियुक्ति के नियम सर्वप्रथम कब निर्धारित किए गए? ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और ये जो नियम थे ये आपके निर्धारित किए गए अठारह सौ सत्तानवे में। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। इन नियमों को 1906-7 में लागू किया गया, ठीक है। तो 10 साल बाद इनको लागू किया गया, लेकिन निर्धारण अठारह सौ सत्तानवे में हो गया था। कल हमने ब्रिटिश शासन व्यवस्था पूरी पढ़ी थी कमिश्नरों के बारे में, तो वहां पर एक क्वेश्चन आया था कि पटवारियों की नियुक्ति सबसे पहले पटवारियों के जो पद थे वो किसने सृजित किए थे? तो ट्रेल ने सृजित किए थे उन्नीस, अठारह सौ उन्नीस में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका, मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा पत्र में कितने अनुच्छेद हैं? तो जो मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा है ये कब की गई? तो ये की गई आपकी 10 दिसंबर 1946 को। कहाँ पे की गई? पेरिस के अंदर, ठीक है। और इसके अंदर जो घोषणा पत्र था उसमें आपके 30 आर्टिकल हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्योंकि इसकी घोषणा 10 दिसंबर को की गई, इसीलिए 10 दिसंबर को हर साल मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। प्लॉटर कार्य करता है, तो प्लॉटर किसके रूप में कार्य करता है ये आपने यहाँ पे बताना है। तो सही आंसर होगा यहाँ पे आपका ऑप्शन ए, आउटपुट उपकरण के रूप में आपका प्लॉटर जो होता है वो कार्य करता है। और ये आपके पेपर में पूछा गया प्रश्न है। जो प्लॉटर होता है ये एक प्रकार से आपके प्रिंटर की तरह होता है, आउटपुट डिवाइस है। और इसका प्रयोग, प्लॉटर का प्रयोग जो आप ग्राफिक्स बनाते हैं कंप्यूटर के अंदर, तो ग्राफिक्स बनाने के लिए ही इसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ग्राफिक्स के लिए किसका प्रयोग करते हैं? प्लॉटर का। और ये आपका एक आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। चलिए, छत्तीसगढ़ की बैलाडीला खान किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए छत्तीसगढ़ के अंदर ये आपकी जो बैलाडीला की खान है ये किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? सही आंसर है ऑप्शन बी, लौह अयस्क के लिए। देखिए ऐसे वाले प्रश्न लगातार उत्तराखंड में पूछे जाते रहे हैं। जो आपका 26 सितंबर को हुआ था वहां पे भी आपको पूछा गया था, ठीक है। लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है बैलाडीला खान। इसके अलावा उड़ीसा का एक क्षेत्र है तालीचर। तालीचर क्यों प्रसिद्ध है ये भी पूछा गया है, तो ये आपके कोयला भंडार के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। इसके अलावा कौन सा राज्य है जो टिन के लिए प्रसिद्ध है, टिन का पूरा भंडार है, तो वो है आपका छत्तीसगढ़, ठीक है। नेक्स्ट है कंप्यूटर माउस की खोज किसने करी थी? तो देखिए कंप्यूटर माउस जो होता है ये आपका एक इनपुट डिवाइस है, ठीक है, पॉइंटिंग डिवाइस है, इनपुट डिवाइस है, और इसकी जो खोज की गई या इसका जो इन्वेंशन किया गया यह डगलस इंगलबर्ट के द्वारा किया गया। और ये क्वेश्चन उत्तराखंड में पूछ चुका है, अगली बार आपको पूछ लेगा उन्होंने इसकी खोज कब करी। तो माउस की खोज 1964 में की गई डगलस इंगलबर्ट के द्वारा। इस खोज में इनके एक साथी भी थे, उनका नाम भी पूछा जा सकता है, उनका नाम था विलियम इंग्लिश, ठीक है। तो अगर कई बार आपको इंगल, इंगलबर्ट का नाम ना दिया जाए तो आप ध्यान रखने कि विलियम इंग्लिश भी इसकी खोज में इनके साथ शामिल थे। अगला प्रश्न है श्यामला ताल कहाँ स्थित है? देखिए श्यामला ताल अभी तक का सबसे ज़्यादा रिपीटेड प्रश्न है जो मैंने देखा जब मैं इन क्वेश्चन को यहाँ पे बना रहा था। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और लगभग अभी तक 5 से 6 बार ये क्वेश्चन आपका पेपर में पूछा गया है। श्यामला ताल आपके चंपावत जिले में स्थित है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर हरिद्वार में स्थित है? तो इनमें से हरिद्वार में आपने मंदिर बताना है। सही आंसर है आपका ऑप्शन सी दक्ष प्रजापति मंदिर, जो कि आपके कनखल में स्थित है। कनखल आपके हरिद्वार में आता है। विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? तो ऐसे क्वेश्चन भी लगातार बनता रहा है। विश्व उपभोक्ता दिवस की मैं बात करूं तो ये हर साल 15 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। लेकिन अगर भारत के उपभोक्ता दिवस की मैं बात करूं, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, तो ये आपके 24 दिसंबर को मनाया जाता है। तो दोनों में कंफ्यूज मत करना, 15 को विश्व का और 24 दिसंबर को भारत का। बालगंगा निम्न में से किसकी सहायक नदी है? तो बालगंगा आपके भिलंगना की सहायक नदी है, ये आपको ध्यान रखना है। भिलंगना अपने आप में भागीरथी की सहायक नदी है, ठीक है। चलिए अगला है पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमने की सर्वाधिक गति कब होती है? देखिए पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमने की जो सर्वाधिक गति होती है ये कभी भी परिवर्तित नहीं होती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो सूर्य की जो घूमने की गति होती है, पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है ये हम जानते हैं, और घूमने में उसे अपनी धुरी पर एक चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? तो लगभग 23 घंटे और 56 मिनट का समय लगता है पृथ्वी को अपनी धुरी पर एक चक्कर लगाने में, और इसी को हम पृथ्वी की दैनिक गति कहते हैं। तो ये आपकी चेंज नहीं होती है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। हाँ ये है कि पृथ्वी सूर्य के निकट कब आती है? तो निकट पृथ्वी जो होती है सूर्य के, ये 3 जनवरी को आती है। सूर्य से सबसे दूर पृथ्वी 4 जुलाई को जाती है, लेकिन गति उसकी समान होती है, ठीक है। जो ये पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, हमने बात करी, इसे दैनिक गति कहते हैं, और इसी दैनिक गति के कारण आपके जो दिन रात होते हैं वो होते हैं पृथ्वी के ऊपर, ठीक है।
इस गति को घूर्णन गति भी कहते हैं। दूसरा पॉइंट, जो पृथ्वी की दूसरी गति है वो है सूर्य के चक्कर लगाना। सूर्य के चक्कर पृथ्वी कैसे लगाती है? तो सूर्य के चक्कर पृथ्वी लगाती है और उसको एक चक्कर लगाने में 365 दिन के करीब लग जाते हैं। ठीक है, एग्जैक्ट की बात करें तो 365 दिन 5 घंटे और 48 मिनट पृथ्वी को सूर्य का एक चक्कर लगाने में लग जाता है। और उस गति को पृथ्वी की परिक्रमण गति या वार्षिक गति कहते हैं, जिसके कारण जो दिन रात होते हैं वो छोटे बड़े होते हैं। तो अगर पूछेगा जो दिन रात होते हैं वो किसके कारण होते हैं, तो पृथ्वी की अपनी धुरी पर घूमने वाली गति जो होती है घूर्णन गति। और अगर पूछेगा दिन रात छोटे बड़े क्यों होते हैं, तो पृथ्वी सूरज के चक्कर लगाती है, जिसको वार्षिक गति या परिक्रमण गति कहते हैं, उसके कारण। भारत में हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? देखिए हिमालय पर्वत की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है आपके माउंट एवरेस्ट, लेकिन ये आपके नेपाल में है। अगर भारत की बात करें तो भारत में हिमालय पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा, ये आपके सिक्किम में है और इसकी हाइट लगभग 8586 मीटर के करीब है। नेक्स्ट है, मातृसत्ता व्यवस्था किस जनजाति में लोकप्रिय है? तो मातृसत्ता व्यवस्था जो है ये आपके थारू जनजाति में लोकप्रिय है। अल्मोड़ा के समीप स्थित बूटधारी सूर्य मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो जो आपका ये बूटधारी सूर्य मंदिर है इसका निर्माण कटारमल देव ने करवाया था और इसी को कटारमल का सूर्य मंदिर भी कहते हैं। और इसको लेकर बहुत बार, इसको लेकर भी बहुत बार क्वेश्चन रिपीट हुए हैं अलग-अलग तरीकों से लेकर के। ठीक है, तो हर बार यही पूछा जाता है ये मंदिर कहाँ है, मंदिर कहाँ है, अल्मोड़ा में है, किसने बनाया, कटारमल देव ने बनाया। अगला प्रश्न है, किस वर्ष से भूतपूर्व सांसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई? इसको की कर देना। तो पेंशन की व्यवस्था सांसदों के लिए 1976 से की गई। नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनी है? तो जो आपकी ये नाथपा झाकरी जल विद्युत परियोजना है ये आपके सतलज नदी पर है और ये आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूर्णन करती है? तो पृथ्वी अपनी धुरी पर घूर्णन करती है, इसको हम पृथ्वी की घूर्णन गति कहते हैं, जिसको मतलब, मतलब दूसरे शब्दों में दैनिक गति भी इसको कहा जाता है। ऊपर हमने डिटेल में बात करी। ये जो दिशा होती है इसके घूमने की, ये होती है पश्चिम से पूर्व। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। पृथ्वी जो अपनी धुरी पर घूमती है वो एंटी क्लॉकवाइज घूमती है, यानी कि घड़ी के घड़ी जिस दिशा में घूमती है उसका उल्टा घूमती है पृथ्वी। ठीक है, जो हमारे आठ ग्रह हैं, आठ में से छह ग्रह इसी प्रकार घूमते हैं पश्चिम से पूर्व की ओर, लेकिन दो ग्रह ऐसे हैं जो क्लॉकवाइज घूमते हैं, ठीक है, घड़ी की दिशा में घूमते हैं, यानी कि पूर्व से पश्चिम। एक ग्रह है शुक्र, ठीक है, और दूसरा होता है आपका अरुण। तो ये दोनों ग्रह आपके जो क्लॉकवाइज घूमते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तराखंड में वन एवं पंचायत प्रशिक्षण अकादमी कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड में जो वन एवं पंचायत प्रशिक्षण अकादमी है ये आपके हल्द्वानी में स्थित है। अगला है, अकबर ने आगरा के किले का निर्माण कब प्रारंभ किया? देखिए आगरा का किले का निर्माण अकबर के द्वारा कराया गया और ये अकबर ने 1565 में इसका निर्माण शुरू करवाया था, ठीक है। और लगभग आठ साल के बाद ये बनकर तैयार हुआ, यानी कि 1573 में आगरा का किला आपका बनकर तैयार हुआ। आगरा का किला जैसा हम आज देखते हैं, इसको वर्तमान स्वरूप किसने दिया? वर्तमान, तो ये दिया है शाहजहां ने, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। हालांकि बनवाया किसने? अकबर ने। 1565 में ये शुरू हुआ और तिहत्तर में बनके तैयार हुआ। जो ये आपका आगरा का किला है ये आपके यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल है, इसीलिए इसको लेके प्रश्न बनता है, ठीक है। इसको विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया उन्नीस सौ तिरासी में, ये आपको ध्यान रखना है। और उन्नीस सौ तिरासी में आगरा के किले के साथ तीन चीज़ें और शामिल की गई यूनेस्को की सूची में। पहला आगरा का ताजमहल, ठीक है, ताजमहल को भी तिरासी में ही शामिल किया गया। और इसके अलावा जो आपकी महाराष्ट्र में है अजंता और एलोरा की गुफाएं, तो इनको भी आपके उन्नीस सौ तिरासी में ही शामिल किया गया। अगला प्रश्न है, हिमालय पर्वतमाला उदाहरण है। तो ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर का है। देखिए जीके के जितने भी क्वेश्चन हैं ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। हिमालय पर्वतमाला जो है ये आपके वलित पर्वतमाला का उदाहरण है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। सबसे पुरानी वलित पर्वतमाला किसको माना जाता है? अरावली को माना जाता है, ठीक है। तो अरावली भी वलित पर्वतमाला का उदाहरण है। इसके अलावा जो आपके रॉकीज पर्वत हैं, एंडीज पर्वत हैं, यूराल पर्वत है, एल्प्स पर्वत है, वो सब आपके कैसे प्रकार के हैं? वलित पर्वतमाला आपकी होती हैं। अगला प्रश्न है, एचटीएमएल का प्रयोग निम्न में से किस लिए किया जाता है? तो देखिए एचटीएमएल इसकी फुल फॉर्म होती है hyper text hyper text markup language, ठीक है। हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसकी फुल फॉर्म होती है और इसका प्रयोग वेब पेज बनाने के लिए किया जाता है। यानी कि जब आप कोई सेटिंग वगैरह करते हैं, जब आप कोई पेज बनाते हैं, वेब पेज कोडिंग वगैरह उसमें करते हैं, तो वहाँ पे एचटीएमएल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। और इसको कब इसको लाया गया, इंट्रोड्यूस करवाया गया, तो 1993 में ये आई थी, ठीक है। चलिए, ब्रिटिश शासनकाल में उत्तराखंड में प्रधान का कार्य क्या होता था? ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है। ब्रिटिश शासनकाल में जो प्रधान होता था उसका कार्य राजस्व एकत्रित करना होता था। अगला प्रश्न है, तरुण कुमाऊं की स्थापना कब हुई? देखिए तरुण कुमाऊं जो ये समाचार पत्र था इसको बैरिस्टर मुकुंदी लाल के द्वारा प्रकाशित किया जाता था। इसको इन्होंने लैंसडाउन से प्रकाशित किया था। तो पूछा जा सकता है कहां से प्रकाशित किया? लैंसडाउन से प्रकाशित किया। वर्ष था 1922 का, ठीक है। और ये जो तरुण कुमाऊं पत्र था, समाचार पत्र, मुकुंदी लाल ने एक विदेशी पत्र था उस समय जिसका नाम था यंग इटली, ठीक है। तो यंग इटली की तर्ज पर ही इन्होंने तरुण कुमाऊं का प्रकाशन किया। कहां से किया? लैंसडाउन से किया। और कहां कब किया? 1922 में।
कामत पर्वत उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो कामत पर्वत उत्तराखंड में आपके चमोली जनपद में स्थित है। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग या कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है? तो कौन सा भाग है संविधान का जो आपके यूनियन टेरिटरीज के बारे में बताता है? सही आंसर है भाग आठ। लंदन में East India Home Rule Society का आरंभ किसने किया? देखिए, लंदन के अंदर East India Home Rule Society, जिसे हम इंडियन होम रूल सोसाइटी भी कहते हैं, इसकी स्थापना किसने करी? इंडियन होम रूल सोसाइटी ये बनाई थी श्यामजी कृष्ण वर्मा ने। कब बनाई थी? 1905 में। कहां पे बनाई? लंदन में। ठीक है। निम्न में से नानक सागर बांध कहां स्थित है? यह क्वेश्चन बहुत बार ज्यादा ये भी रिपीट हुआ है, ये भी रिपीटेड प्रश्न है। नानक सागर बांध आपके उधम सिंह नगर में स्थित है। मदन मोहन मालवीय को महामना की उपाधि किसने दी थी? तो मदन मोहन मालवीय को महामना की उपाधि महात्मा गांधी ने दी थी। भक्त दर्शन किस जनपद से संबंधित थे? देखिए, भक्त दर्शन को लेकर आपके लगातार प्रश्न बनते रहते हैं। भक्त दर्शन का संबंध पौड़ी गढ़वाल से है। ठीक है, पौड़ी के अंदर गढ़वाल में आपका एक जनपद, एक गांव है, छोटा सा गांव, बौराड़ गांव। बौराड़ गांव में 1912 में भक्त दर्शन का जन्म होता है। तो ये कहाँ से संबंधित है? ये आपके पौड़ी के बौराड़ गांव से संबंधित है। इनको लेकर कुछ बातें हैं जो आपको रिकॉल करनी है। देखिए, भक्त दर्शन ने 14 वर्ष की आयु में जीवन भर खादी पहनने का व्रत लिया था। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन यहां से ये बनता है कि इन्होंने अपने नाम से जातिवाचक शब्द हटाने का भी इन्होंने हटा लिया था। मतलब पूछा जाता है, पूछा गया है कि किस व्यक्ति ने अपने नाम से जाति सूचक शब्दों को हटा लिया था, वो थे भक्त दर्शन। इनका वास्तविक नाम पूछा जाता है, इनका वास्तविक नाम है राज दर्शन। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने एक समाचार पत्र भी निकाला कर्मभूमि नाम से। ठीक है, कर्मभूमि समाचार पत्र भक्त दर्शन और भैरवदत्त धूलिया ने निकाला था उन्नीस सौ उनतालीस में, और ये पत्र भी आपके लैंसडाउन से आता था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा इनकी कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, सुमन स्मृति ग्रंथ, बैरिस्टर मुकुंदीलाल स्मृति ग्रंथ और स्वामी रामतीर्थ स्मृति ग्रंथ। तो इन तीनों के स्मृति ग्रंथ भी इन्होंने लिखे हैं। अगला प्रश्न है, पब्लिक आर्ट इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? देखिए, ये क्वेश्चन आपके UKSSSC के द्वारा 2016 में इसको पूछा गया था और एज it is यही क्वेश्चन पूछा गया था, यही इसके ऑप्शंस थे। पब्लिक आर्ट इंस्टीट्यूट ये इसने इंग्लिश में दे दिया था, इसको हिंदी में कहा जाता है लोक कला संस्थान। ठीक है, तो ध्यान रखना, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को डाला क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूजन था। पब्लिक आर्ट इंस्टीट्यूट हिंदी में लोक कला संस्थान, और आप सभी जानते हैं लोक कला संस्थान आपके नैनीताल जनपद में है, तो राइट आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। लोक कला संस्थान आपके नैनीताल में है, उन्नीस सौ तिरासी में यशोधर मठपाल के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, तो इंग्लिश में भी पूछा गया है, यह आपको ध्यान रखना है, 2016 में पूछा गया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस अंग्रेज ने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया चार्ल्स विल्किंस ने। ठीक है, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? तो विरूपाक्ष मंदिर आपके हम्पी पर है, यह आपको ध्यान रखना है। ठीक है, उत्तराखंड विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखिए उत्तराखंड विधानसभा के जो पहले अध्यक्ष थे, यहाँ पे देखिए ये नहीं पूछा गया है अंतरिम थे या निर्वाचित थे, तो जहाँ पे केवल प्रथम पूछेगा तो वहाँ पे आपको पहले वाले पे ही जाना है। राइट आंसर होगा प्रकाश पंत। ये कैसे थे? ये अंतरिम थे, ठीक है, लेकिन पहले थे। और अगर आपको यहाँ पे लिख दिया जाता निर्वाचित बताइए तो आप बताते यशपाल आर्य। किसके अंतर्गत सुमंत विदेश मंत्री कहलाता था? ये क्वेश्चन उत्तराखंड में ही पूछा गया है। सभी के सभी जीके के क्वेश्चन उत्तराखंड के हैं और यूके से रिलेटेड आपके 20 से 22 से 24 क्वेश्चन भी आपके उत्तराखंड में पूछे गए हैं, ठीक है। तो सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं। कुछ दिन पहले ही हमने पूरा मराठा साम्राज्य किया था, तो देखिए वहीं से ये प्रश्न आपका बन जाता है। तो क्वेश्चन बनते हैं और क्वेश्चन के फॉर्म में ही हम आपके टॉपिक्स को कवर करते हैं। देखिए शिवाजी के जो आठ मंत्री होते थे उन्हें अष्ट अष्टप्रधान कहा जाता था, तो उसी में एक होता था सुमंत, और सुमंत क्या होता था? विदेश मंत्री। तो किसमें होता था ये? शिवाजी के शासनकाल में। देहरादून में खोदरी जल जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो देहरादून में स्थित है खोदरी जल विद्युत परियोजना, और ये आपके कौन सी नदी पर है? ये आपके यमुना नदी पर बनी है। कौन सा पर्वत गढ़वाल क्वीन के नाम से प्रसिद्ध है? तो गढ़वाल क्वीन के नाम से जाना जाता है नीलकंठ पर्वत। और नीलकंठ पर्वत आपके कौन से जनपद में है? तो ये आपके चमोली जनपद में स्थित है। तो ये आपको ध्यान रखना है, नीलकंठ पर्वत चमोली में है। नीलकंठ मंदिर पूछेगा तो पौड़ी में है, ठीक है। चलिए अगला है देवप्रयाग स्थित रघुनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण किसने करवाया था? देखिए रघुनाथ मंदिर को लेकर भी लगातार प्रश्न पूछे जाते रहे हैं और यहाँ पे एक प्रश्न है कि इसका पुनर्निर्माण कराया किसने? सही आंसर है दौलतराव सिंधिया, दौलतराव सिंधिया के द्वारा जो रघुनाथ मंदिर है इसका पुनर्निर्माण कराया गया। राज्य में हिल मोटर ट्रांसपोर्ट कंपनी की स्थापना कब की गई? तो उत्तराखंड के अंदर ये ये कंपनी है हिल मोटर ट्रांसपोर्ट कंपनी, इसकी स्थापना की गई 1920 में ललिता प्रसाद टमटा के द्वारा। उन्नीस सौ उनतालीस की मैं अगर बात करूं तो यहाँ पे के एम ओ यू, ठीक है, इसकी स्थापना की गई और 41 में आपकी जी एम ओ यू की स्थापना की गई, यानी कि Kumaon motor owner union, Garhwal motor owner union. ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है। चांदपुर गढ़ किस नदी के तट पर स्थित है? देखिए चांदपुर गढ़ जो है ये आपका आटागाड़ नदी के तट पर है और वर्तमान में ये आपके चमोली जनपद में स्थित है और इसी चांदपुर गढ़ में पंवार वंश की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? तो ये क्वेश्चन भी तीन से चार बार रिपीट हुआ है आपके उत्तराखंड के एग्जाम के अंदर, ठीक है। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया था, ठीक है, बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को इसका गठन किया गया। अगला है उत्तराखंड की मदर टेरेसा किसे कहा जाता है? उत्तराखंड की मदर टेरेसा कहा जाता है ऑप्शन सी माधुरी शर्मा को। माधुरी शर्मा को उत्तराखंड की मदर टेरेसा कहा जाता है। अगर आपको पूछा जाता बुग्यालों की मदर टेरेसा, उत्तराखंड के बुग्यालों की मदर टेरेसा, तो आप करते रूपा देवी, ठीक है। तो बुग्यालों की पूछेंगे तो रूपा देवी, अगर सिंपल उत्तराखंड की पूछेंगे तो माधुरी शर्मा। चंद्रप्रभा ऐतवाल को माउंटेन गोट के नाम से जाना जाता है।
उन्नीस सौ अड़सठ में मोहन उप्रेती द्वारा पर्वतीय कला केंद्र की स्थापना किस स्थान पर की गई? तो ये भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है, पेपर में पूछा जा चुका है। मोहन उप्रेती ने पर्वतीय कला केंद्र की स्थापना अड़सठ में करी दिल्ली में। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध गंगा शतक एवं राम महिमा किसकी रचनाएं हैं? तो देखिए गंगा शतक और राम महिमा ये दोनों रचनाएं किसकी हैं? सही आंसर है आपका यहाँ पे ऑप्शन सी गुमानी पंत की। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। इसके अलावा भरत हरि हरि की भी यहाँ पे दो रचनाएं आपको याद रखनी है, एक है आपकी नीति शतक और वैराग्य शतक। तो कंफ्यूज मत होना, गंगा शतक देखकर ये गुमानी पंत की है, भरत हरि की है नीति शतक और वैराग्य शतक। अगला प्रश्न है यूआरएल का पूर्ण रूप क्या होता है? तो देखिए यूआरएल की फुल फॉर्म भी आपको लगातार पूछी जाती है, यूआरएल हो गया, यूएसबी हो गया, तो इनकी फुल फॉर्म्स लगातार पूछी जाती रहती हैं। कंप्यूटर की बहुत जल्दी वीडियो आने वाली है, कल या परसों में आपकी कंप्यूटर की वीडियो आ जाएगी जिसमें आपके ये सभी प्रश्न कंप्यूटर के कवर हो जाएंगे। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। यूआरएल की जो फुल फॉर्म होती है ये है आपकी यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। ठीक है, यूआरएल की फुल फॉर्म होती है। यूएसबी की क्या होती है? यूएसबी की होती है यूनिवर्सल सीरियल बस। अगला है, किसने कहा कि भारत विश्व की समस्त प्रकार की जलवायु रखता है? तो ये जो स्टेटमेंट दिया था भारत के बारे में कि भारत के अंदर पूरे विश्व की जलवायु पाई जाती है, ये कहा था मार्सडेन ने। हरिद्वार स्थित चंडी देवी मंदिर में रोपवे की शुरुआत कब हुई थी? तो हरिद्वार में जो चंडी देवी मंदिर है वहां पे आपका रोपवे है, रज्जू मार्ग है और इसकी शुरुआत उन्नीस सौ सत्तानवे में की गई थी। ठीक है, अगर मैं उन्नीस सौ तिरानवे की बात करूं तो उन्नीस सौ तिरानवे में जो आपका औली में है रोपवे उसकी शुरुआत की गई। उन्नीस सौ पिचासी में जो आपका नैनीताल में रोपवे है उसकी शुरुआत की गई। कोलकाता बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो देखिए उत्तराखंड के एग्जाम में बंदरगाहों को लेकर लगातार प्रश्न पूछे जाते रहे हैं, तो आप एग्जाम से पहले सभी बंदरगाहों को जो आपके प्रमुख हैं उनको पढ़कर जरूर जाएं। कोलकाता बंदरगाह आपके हुगली नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत को जब स्वतंत्रता मिली तब इंग्लैंड के प्रधानमंत्री नहीं थे। तो ध्यान से पढ़ना है, क्वेश्चन को पूछ रहा है इनमें से कौन उस समय प्रधानमंत्री नहीं था। सही आंसर है ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। ना उस समय लॉर्ड माउंटबेटन वहां इंग्लैंड का प्रधानमंत्री था और ना ही विंस्टन चर्चिल। भारत जब आज़ाद हुआ उस समय इंग्लैंड में लेबर पार्टी की सरकार थी और प्रधानमंत्री क्लेमेंट एटली था। बलडंग आभूषण कहां पर पहना जाता है? तो देखिए जो ये आपका बलडंग आभूषण है ये आपके गले में पहना जाता है। हियरसी फॉल कहाँ स्थित है? तो हियरसी फॉल आपके कौन से जनपद में है? तो ये आपके देहरादून जनपद में स्थित है। भारत चीन पंचशील संधि पत्र पर कब हस्ताक्षर किए गए थे? तो देखिए एक क्वेश्चन तो पूछा गया था कि पंचशील जो समझौता होता है ये किस देश के साथ हुआ भारत का? तो भारत और चीन के मध्य में हुआ और ये आपके उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था, उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। ठीक है, उन्नीस सौ चौवन में।
अगला है प्रकटेश्वर गुफा निम्न में से किस जनपद में स्थित है? तो प्रकटेश्वर गुफा आपके कौन से जनपद में है? सही आंसर है ऑप्शन डी उत्तरकाशी में। हिप्पी आंदोलन कहाँ चलाया गया था? हिप्पी आंदोलन आपके अल्मोड़ा में चलाया गया था। अपने सिक्कों पर अल सुल्तान जिल्ली इलाहा अल्लाह अंकित करवाया किसने था? तो अपने सिक्कों के ऊपर ये अंकित करवाने वाला जो सुल्तान था वो था आपका मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है, ये भी पूछा गया है। नागनी देवी मंदिर कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड में नागनी देवी मंदिर आपके कौन से जनपद में है? ये आपके उत्तरकाशी जनपद में स्थित है। उत्तराखंड की भोटिया जनजाति किस मानव प्रजाति से संबंधित है? यहाँ पे पूछा जा रहा है। सही आंसर है मंगोलाइड मानव जाति से ये संबंधित है, ठीक है, ये भी आपके उत्तराखंड में पूछा गया है। उपग्रह मौसम निदेशालय कहाँ स्थित है? तो जो आपका उपग्रह मौसम निदेशालय है, सही आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली में स्थित है। खड़गाभूत देवता किस जनजाति से संबंधित है? तो खड़गाभूत देवता की पूजा कौन सी जनजाति करती है? सही आंसर है आपका ऑप्शन बी थारू जनजाति। चांगथांग ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? तो चांगथांग ग्लेशियर आपके उत्तरकाशी जनपद में आता है, तो ध्यान रखना है चांगथांग ग्लेशियर कहाँ है? उत्तरकाशी जनपद में। अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के मध्य सीमा बनाने वाली श्रेणी कौन सी है? तो कौन सी पर्वत श्रेणी है जो अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बीच बॉर्डर बनाती है? सही आंसर है जो पटकाई बूम श्रेणियां हैं, पर्वत श्रेणियां हैं, वो इनके बीच सीमा बनाती है। उत्तराखंड में कूली बेगार प्रथा पुस्तक के लेखक कौन है? तो क्वेश्चन रिपीटेड है, पूछा गया है। उत्तराखंड में कूली बेगार प्रथा ये किताब लिखी है शेखर पाठक ने। यूनेस्को का मुख्यालय निम्नलिखित में से कहां पर है? देखिए यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है ये आपके पेरिस में स्थित है। अगर आपको पूछा जाए इसकी स्थापना कब की गई तो यूनेस्को की स्थापना 1946 में 4 नवंबर को की गई। हड़प्पा निवासियों को निम्न में से किसका ज्ञान नहीं था? तो देखिए हड़प्पा निवासियों को मंदिरों के निर्माण का ज्ञान नहीं था, तो ये आपको ध्यान रखनी है। मंदिर निर्माण की जो कला विकसित होती है ये आपके गुप्त काल में होती है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चंद्र ग्रहण होता है, तो चंद्र ग्रहण कब होता है? चंद्र ग्रहण तब लगता है जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है, ठीक है। तो जब सूर्य और चंद्रमा के मध्य में पृथ्वी आ जाए उस घटना को चंद्र ग्रहण कहते हैं, और जब पृथ्वी और सूर्य के बीच में चंद्रमा आ जाए तो उस घटना को सूर्य ग्रहण कहते हैं, ठीक है। गढ़वाल डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब की गई? तो देखिए गढ़वाल डिबेटिंग क्लब की स्थापना 1885 में की गई खड़क सिंह के द्वारा, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब आप जानते हैं ये 1870 में बनाई गई थी। सुरगेन नामक त्यौहार किस जनजाति द्वारा मनाया जाता है? तो देखिए दो प्रमुख त्यौहार हैं, एक है सुरगेन और एक है आपका लोहसर, या जिसको कहीं पे लोसर भी लिखा जाता है। तो ये दो प्रमुख त्यौहार कौन सी जनजाति के हैं? लोहसर और सुरगेन। तो ये आपके जाड़ जनजाति के हैं, ठीक है, जाड़ भोटियों के हैं।
शारदा एक्ट द्वारा लड़की और लड़के की शादी की न्यूनतम आयु कितनी निर्धारित की गई? देखिए शारदा जो ये एक्ट था ये आपके उन्नीस सौ उनतीस में बना, लागू 1930 में हुआ। उस समय वॉइसराय कौन था? लॉर्ड इरविन। ठीक है, पूछा जाता है शारदा एक्ट किसके शासनकाल में आया, तो 1930 में लागू हुआ लॉर्ड इरविन के शासनकाल में। और इस एक्ट के तहत जो लड़कियों की न्यूनतम आयु रखी गई शादी के लिए वो रखी गई 14 वर्ष और लड़कों के यहाँ पे 18 वर्ष रखी गई। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये शारदा एक्ट का प्रावधान था। इसके बाद जब भारत आज़ाद हुआ 1949 47 में, तो 1949 में इस एक्ट में बदलाव किया गया, लड़कियों की जो एज थी वो 15 वर्ष कर दी गई, ठीक है। लेकिन फाइनली 1978 में एक और बदलाव किया गया और यहाँ पे लड़कियों की आयु कम से कम 18 वर्ष और बॉयज़ की आयु यहाँ पे 21 वर्ष कर दी गई 78 में। अगला है उत्तराखंड राज्य में न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम नगरीय जनसंख्या वाला जिला उत्तराखंड का है बागेश्वर, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगर सर्वाधिक पूछा जाता तो सर्वाधिक होगा आपका देहरादून, ठीक है। नेक्स्ट है राज्य की कौन सी जड़ी बूटी सर्प विष को कम करने में सहायक है? तो सर्प विष को कम करने में सहायक है आपकी ऑप्शन सी मरोड़ फली। रंगास्वामी कप किससे संबंधित है? तो देखिए जो आपका रंगास्वामी कप है ये आपके हॉकी से संबंधित है। किसने फतेहपति शाह के शासनकाल को गढ़वाल का स्वर्णकाल कहा था? तो फतेहपति शाह के शासनकाल को गढ़वाल का स्वर्णकाल ये कहा था मती राम ने, ठीक है। तो अभी हमने कुछ दिन पहले पूरे पंवार वंश का रिवीजन करा। हमारी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम उत्तराखंड का पूरा रिवीजन कर रहे हैं, क्विक रिवीजन कर रहे हैं, जिसमें हमने पहले उत्तराखंड की बेसिक जानकारी देखी, उसके बाद हमने चंद वंश के बारे में पूरा डिटेल से पढ़ा, कतूरी वंश पढ़ा हमने, उसके अलावा जितने भी आपके वंश थे उनको पढ़ा, पंवार वंश को पढ़ा और कल हमने गोरखा और अंग्रेज़ों के बारे में पढ़ा। तो सीरीज़ को ज़रूर फॉलो करिए, आपको वहाँ से ज़रूर फायदा होगा। अगला प्रश्न है काव्य संग्रह नए युग के शत्रु किसकी रचना है? तो काव्य संग्रह जो है ये नए युग के शत्रु ये रचना है मंगलेश डबराल की। पहले, दूसरे और तीसरे स्थान के लिए क्रमशः स्वर्ण, रजत और कांस्य पदक देने की शुरुआत किस ओलंपिक से हुई थी? तो ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा गया है। तो देखिए जो आपके गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज मेडल दिए जाते हैं ओलंपिक्स में, ये 1904 में इसकी शुरुआत की गई। सेंट लुइस यूएसए में ये आपके ओलंपिक हुए थे। एशियाई खेल 2022 की मेजबानी किस देश के द्वारा की जाएगी? तो 2022 में अगले साल जो आपके एशियन गेम्स होने हैं ये आपके चीन में आयोजित किए जाएंगे। अगला है गोरन घाट दर्रा कहाँ स्थित है? गोरन घाट दर्रा आपके राजस्थान में स्थित है। इससे पहले भी आपका एक और पतन के बारे में पूछा गया था, ठीक है, बंदरगाह के बारे में पूछा गया था, मर्मगांव पतन। तो मर्मगांव पतन आपके गोवा में है, ठीक है। तो आपको दर्रे और पतन ये आपको याद करना है, ज़्यादातर पतनों पर आपको ध्यान देना है। डीएनएस का पूरा नाम क्या है? तो कंप्यूटर के संबंध में डीएनएस का जो पूरा नाम है वो क्या है? सही आंसर है यहां पर आपका option C, domain name system.
नेक्स्ट है द्विधारी अंक प्रणाली में 10 क्या है? तो 10 है यहाँ पे 1 0 है, आपको बताना है ये किसके बराबर है अगर आप इसको द्विधारी बाइनरी डिजिट की बात करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए क्या होगा, आपको एक कोड याद रखना है 8421, और जब भी आपको इस तरीके से नंबर द्वारा आपको बोले कि किसके समान होगा डेसिमल नंबर में, तो आप इसको किस तरीके से करेंगे, आपको 10 दे रखा है तो 10 आपको किस तरीके से लिखना हो इसको, आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं ना 0010, यही हुआ। आप इसको इसके नीचे लिख दीजिए 0010, तो आपको दिख जाएगा इसकी वैल्यू क्या है, इसकी वैल्यू आपकी 2 है, तो सही आंसर हो जाएगा 2। इसी प्रकार अगर आपको पूछा जाए 100 किसके बराबर होगा, आपको फिर यही कोड लिखना है 8421। 100 को आपको 4 डिजिट में बनाना है तो आप आगे 0 लगा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब इस वैल्यू को यहाँ पे लिख दीजिए 0 1 0 0, तो यहाँ पे आपका क्या है 1 है। इसी प्रकार अगर आपको पूछेगा 101 की वैल्यू बताइए, तो 101 को आप आगे 0 लगा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर से आपको अब 8421 के इसको नीचे लिखना है, यहाँ पे 0 आएगा, यहाँ 1, यहाँ 0, यहाँ 1, ठीक है। अब आप देखेंगे 4 और 1 5, तो आप इन दोनों को जोड़ दीजिए, जहाँ पे वैल्यू है उन दोनों को जोड़ दीजिए, 101 आपके 5 के बराबर हो जाएगा। तो ये कन्वर्जन आपको करना चाहिए क्योंकि उत्तराखंड के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है। किस प्रकार की मोहरें सिंधु घाटी सभ्यता और मेसोपोटामिया के मजबूत रिश्तों को बताती हैं? सही आंसर है बेलनाकार। जो आपकी मोहरें हैं वो आपको मजबूत रिश्ते बताती हैं, क्योंकि ये बेलनाकार जो मोहरें हैं सिंधु घाटी में भी प्रचलित में थी और मेसोपोटामिया में भी थी। ग्राम पंचायत सदस्यों की योग्यता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो ग्राम पंचायत सदस्यों की जो योग्यता है इसके बारे में आर्टिकल 243 फ इसके बारे में बताता है, ठीक है, 243 एफ। यदि एक व्यक्ति 180 डिग्री देशांतर को पूर्व से पश्चिम की ओर जाते हुए पार करता है तो क्या होगा? देखिए, जब कोई व्यक्ति पूर्व से पश्चिम की ओर जाता है तो आपका एक दिन घट जाएगा। आपको इस तरीके से याद रखना है। देखिए, सूरज पश्चिम में ढल जाता है, तो अगर आप ढलने की साइड जाओगे तो आपका एक दिन घट जाएगा, और अगर आप सूरज की तरफ आओगे तो आपका एक दिन बढ़ जाएगा। तो आपको इस तरीके से इसको याद रखना है। और अंतिम प्रश्न है, track ball and touch pad किसके रूपांतर होते हैं? तो जो आपका ये ट्रैक बॉल है और टच पैड है, ये दोनों ही आपके इनपुट डिवाइसेस हैं और दोनों ही दोनों आपके माउस के रूपांतर हैं, यानी कि ये दोनों काम आपके माउस के माउस से ही ये विकसित हुए, आप इस तरीके से मान सकते हैं, ठीक है, माउस के ही अल्टरनेटिव हैं। ये दोनों किसके रूपांतर हैं? माउस के। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा मॉक टेस्ट नंबर 16। इसके अंदर आपके मैंने सभी क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर के थे, जीके और हिंदी के, उनको लिया था। उत्तराखंड के भी 40 में से 22 से 24 क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर के थे। उम्मीद करता हूं आपने पेपर को पूरा Solve किया होगा। आपके यहाँ पे कितने मार्क्स आ रहे हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही आपको वीडियो कैसा लगा ये भी आप कमेंट कर सकते हैं। और वीडियो अगर आपको पसंद आया है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कम से कम अपने सोशल मीडिया के एक प्लेटफॉर्म पर एक दिन में एक लिंक जरूर शेयर करें, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। Thank You friend. और साथ ही एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगा, अगर आपका यहाँ पे स्कोर कम भी आता है तो उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मॉक टेस्ट में आपको केवल अपनी एक्यूरेसी पे डिपेंड करना होता है, एक्यूरेसी आपको चेक करनी होती है, स्कोर को चेक नहीं करना होता मॉक टेस्ट में, ठीक है।
एक्यूरेसी आपको सिर्फ इतनी देखनी है कि आपने कितने अटेम्प्ट करे और कितने आपके सही हुए। मॉक टेस्ट में आपको गलत जो आपको नहीं आते हैं, गलती करने से आपको बचना है। मॉक टेस्ट में जब आप क्वेश्चनों को छोड़ना सीखोगे, जब आप रिस्क लेना कम करोगे, यहाँ पे आपकी नेगेटिव मार्किंग कम होगी और आपके जो मार्क्स हैं वो बढ़ेंगे। तो आपको एक्यूरेसी देखनी है कि आपके 100 में से कितने सही हुए या जितने आपने अटेम्प्ट करे उनमें से कितने सही हुए, ठीक है। तो आपको एक्यूरेसी यहाँ पे चेक करनी है। कमेंट करके स्कोर ज़रूर बताएं, एक्यूरेसी ज़रूर बताएं। Thank You friends.